अगर आपको भी विपार में बादा आ रही है, घर में बच्चे बात नहीं मान रहे, घर में आप जाते हैं तो आपका माइंड अशांत हो जाता है, कहते हैं ना घर एक ऐसा स्थान है, जहां पर आप पहुँचते ही आपको सकून और प्यार महसूस हो, पर जब आप अपने घ घर में जाते हैं तो ये सब चीजें उल्टी हो जाती हैं, आपको घर जाने का मन ही नहीं करना, या घर में जो रह रहे हैं, उनका मन करना कि वो घर से बाहर ही निकल जाएं, यानि आपकी घर की वाइब्रेशन सेट नहीं है, सकून नहीं है, प्यार नहीं है, कोई एक दूस इस वक्त क्या उपाय करें जिससे की आपकी घर की वाइब्रेशंस भी सैट हूँ, आपके घर में आपको जाकर सकून भी मिलें, उससे पहले आप मेरे चैनल के को सबस्क्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंड करें, ताकि मैं भी आपके लिए रोस ऐसी अच्छे-च वीडियोज लाकर घर बैठे आपको आपकी परिशानियों का हल दे सकूँ देखिए अगर आपके ग्रहे भी आपको समझ नहीं आरा कि कौन सा ग्रहे आपको परिशान कर रहा है किसकी वज़ा से आपके घर में अशांती फैली हुई है तो ये उपाए जरूर करके देखें यानि की अजवाइन 100 ग्राम, काले तिल 100 ग्राम, काली साबुत मिर्च 100 ग्राम, लोंग 100 ग्राम, तेजपत्ता 15-20 और जों 100 ग्राम दुबारा रिपीट कर रही हूँ, आपको जो समान चाहिए 100 100 ग्राम वो है अजवाइन, काले तिल, लोंग, साबुत काली मिर्च, जों और 15-20 तेजपत्ते, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे समान अब आपके पास आ गए है, अब आपने करना क्या है, आपने इन सारे समा पानों को इकठा मिक्सी में ग्राइंड कर लेना है, ग्राइंड करने के बाद आपने इसमें थोड़ा सा थोड़ा सा गुर डालना है, थोड़ा सा सरसो का तेल डालना है, ताकि ये अच्छी तरह बाइंड हो जाए और इसकी गोलियां बन जाए, अब गोलियां बन गई, औ और उसको हलका सा भवा में ही पंखे में सुखा लो और एक डिब्बे में भरके रख लो अब डेली आपने क्या करना है सूर्य अस्त के बाद आपने मिट्टी का दिया लेना है उसमें आपने भीम सैनी देशी कपूर डालना है भीम सैनी देशी कपूर डालने के बाद आपने अब आपने मिट्टी के दिये में थोड़ा सा भीम सैनी देशी का पूर लिया और जब इसको जलाया आपने इसके उपर तीन गोलियां जो हमने गोलियां बनाई हैं उसमें से तीन गोलियां आपने इस मिट्टी के दिये में डाल कर सबसे पहले नीचे प्लेट रख लेना और पूरे घर में इसकी धूनी देना मात्र ये उपाई करके देखेंगे आपके काफी ग्रेह भी जो आपको नकरात्मकता परदान कर रहे थे पैसे के मामले में घर में या शांती के मामले में वो शांत होने शुरू हो जाएंगे ये उपाई आपको डेली करना है तीन गोलिया भ रोज मिट्टी का नया दिया लेना है ये उपाए आप करके देखो आपको खुद चमतकार सकून और धन और अन की बरकत और घर में कला कलेश खत्म होता हुआ खुद मैसूस होगा जै शी रादे जै गुरू जी